इंडिय अलाइंस को अपने वोट बैंक की गुलामी करनी है तो करें उनको वहाँ जाके मुझरा करना है तो भी करें आप देश के प्रधान मंत्री हैं इतनी भी अपनी असलियत मत दिखाईए आपने देश को कहा है कि देश आपका परिवार है परिवार समान है परिवार का जो मुखिया होता है हमेशा परिवार के सदस्यों के प्रती और परिवार के सदस्यों के उनके प्रती एक आखो की शर्म होती है वो नहीं खोनी चाहिए आज आपने मोदी जी का भाशन सुना बिहार में भाशन दिये आपने सुना होगा मैं आ रही थी यहाँ मैं उनका बिहार का भाशन देख रही थी और ऐसे ऐसे शब दुनों ने इस्तिमाल किये विपक्ष के नेताओं के लिए जो इस देश के इतिहास में किसी प्रधानमंत्री ने नहीं इस्तिमाल किये होंगे देखिए प्रधानमंत्री पद का पूरा देश आदर करता है हम भी आदर करते हैं आपकी आस्था, आपकी आशाएं मोदी जी से एक समय में जुड़ी हुई थी क्या मोदी जी की जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो पद की गरिमा रखे, पद की मर्यादा रखे आज जिस जिस तरह से वो बोल रहे हैं अफसोस की बात ये है बहन और भाईयों कि इनकी असलियत दिखाई देनी लगी है और मैं मोदी जी को कहना चाहती हूँ कि मोदी जी, आप देश के प्रधानमंत्री है इतनी भी अपनी असलियत मत दिखाईए आपने देश को कहा है कि देश आपका परिवार है परिवार समान है परिवार का जो मुखिया होता है हमेशा परिवार के सदस्यों के प्रती और परिवार के सदस्यों के उनके प्रती एक आखों की शर्म होती है वो नहीं खोनी चाहिए वो हमेशा रखनी चाहिए तो प्रधान मंत्री जी बुखलाहट में आ गए है भूल गए है कि वो देश के प्रतिनिदी है आपके प्रतिनिदी है कि इस तरह के शब्द उनके मुँझे नहीं निकलने चाहिए आखे रागे वाली पीडिया क्या कहेंगी कि ये हमारे प्रधान मंत्री के पद को इतना गिरा चुके है पद की मर्यादा नहीं रखी पद की गरिमा नहीं रखी